सो हेलो मेरे भाई लोग, welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. जैसा कि तुम सबने थंबनेल और टाइटल देखा, आज हम लोग किस बारे में बात करेंगे? Shiki The Golden Lion. आखिर ये बंदा गया कहाँ? अब देखो, जो लोग भी सिर्फ एनिमे वॉचर्स हैं और जिन सबको ज्यादा कुछ पता नहीं रहता है, ऐसा होता है यार, बहुत सारे लोग मांगा को फॉलो नहीं करते हैं, बहुत सारे लोग one piece को लेकर ज्यादा रिसर्च वगैरह नहीं करते हैं, वो लोग बस देखते हैं एंजॉयमेंट के लिए। तो उनको एक चीज आ रहा होगा, क्योंकि सबने तो one piece का मूवी जो स्ट्रॉन्ग वर्ल्ड है वो जरूर देखा है, और बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि जो one piece की मूवीज है वो one piece के मेन स्टोरी लाइन से ही बिलोंग करती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। one piece की अब तक जितनी भी मूवीज आई हैं वो सब नॉन कैनन है, मतलब मेन स्टोरी लाइन से इनका कोई लेना देना नहीं है। तो हाँ, तुम सही समझ रहे हो, one piece movie strong world में जो Shiki The Golden Lion था और लूफी से जो वो हारा था, ऐसा कभी नहीं हुआ। मतलब वो मूवी बस ऐसे कल्पना कर लो कि वो बस टाइम पास के लिए था। अब जो मैं बात करने वाला हूँ ना Shiki The Golden Lion को लेके कि आखिर ये गया कहाँ। अब देखो यार, one piece के मांगा चैप्टर नौ सौ छप्पन या संतावन में शायद, मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं है, जब सेनगोकू रॉक्स पायरेट के बारे में बताता है तो वो एक बात मेंशन करता है, रॉक्स पायरेट क्रू में Shiki The Golden Lion भी था। प्लस जो one piece के मांगा राइटर एचिरो ओडा हैं, उन्होंने सिकी को लेकर के एक अलग से वन शॉट मांगा लिखा है, जिसका नाम उन्होंने दिया है one piece chapter zero. वो मांगा चैप्टर बहुत सारे लोगों ने रीड नहीं किया और बहुत सारे लोगों ने रीड कर रखा है। अब मैं चाहूंगा कि तुम सब जाकर के वो वाला चैप्टर रीड जरूर करना और मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तुम्हें वो चैप्टर रीड करने के बाद एक बात तो समझ में आएगा कि सिकी किस लेवल का कैरेक्टर है, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सिकी के बारे में बात कर लूं कि वो कितना ज्यादा स्ट्रांग है और फिर जो है वो अब कहाँ पे होगा उस बारे में भी हम लोग बात करेंगे। सबसे पहली बात तो Shiki The Golden Lion का जो कैरेक्टर है ना, वो शुरू से ही ओडा ने बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाया है, because according to chapter zero भाई पहले ये बताया जाता है Shiki the golden lion versus future pirate king Roger उस वक्त पायरेट किंग नहीं बना था, उन दोनों के बीच में लड़ाई होने वाला है। और इस बात का मीटिंग चल रहा होता है मरीन के हेडक्वार्टर में, जहां पर फ्लीट एडमिरल होता है कॉन्ग। अब गार्प उसको आधा सुन करके ही वो वहां से निकल जाता है, because उसको रॉजर को पकड़ना होता है। उसके साथ साथ सेनगोकू भी आता है। और तुम्हें मैं एक बात बताता हूँ, वो जो फाइट था ना, जो Roger pirates versus Shiki pirates के बीच में जो फाइट होने वाला था, वो फाइट समुंदर में होने वाला था। प्लस सिकी के पास उस वक्त पूरा पायरेट का फ्लीट होता है, मतलब ये जिस तरह से एक योंको के पास उसका पूरा फ्लीट होता है ना, उसी तरह से सिकी के पास उसका पूरा फ्लीट होता है और वो फ्लीट के साथ वो रॉजर पायरेट्स पे हमला करता है। अब देखो, पहले वो रॉजर को ऑफर करता है कि वो उसके साथ हाथ मिला ले, जिससे वो लोग वर्ल्ड को डोमिनेट कर सके, रूल कर सके, लेकिन रॉजर उसके ऑफर को रिजेक्ट कर देता है। जिसके बाद दोनों के बीच में जैसी फाइट होने वाला होता है, क्या होता है, समुद्र में तूफान आ जाता है और काफी ज्यादा भारी मात्रा में सुनामी की लहरें उठने लगती है और इस वजह से उन दोनों का फाइट जो है ड्रॉ में खत्म हो जाता है। अब देखो वो वाला सिचुएशन कुछ ऐसा था ना, रॉजर का पूरा का पूरा जो शिप था उसको सीकी पायरेट के जो फ्लीट थे उन लोगों ने घेर लिया था और वो वाला सिचुएशन एक ऐसा सिचुएशन था कि मेरे को जहां तक लगता है मेरे हिसाब से वहां पर अगर रॉजर भिड़ता ना सीकी से तो सीकी वो फाइट जीत जाता। नेक्स्ट सीकी कब एक्शन में दिखता है, जब रॉजर का एग्जीक्यूशन हो जाता है तो उसके बाद सीकी का माथा फिर जाता है कि आखिर रॉजर जैसा बंदा मरीन के हाथों पकड़ा कैसे जा सकता है, उसका एग्जीक्यूशन कैसे हो सकता है। वो गुस्से में आ जाता है फुल रैम्पेज टाइप मोड में और भाई वो सीधे जाके मरीन्स पे हमला कर देता है और फिर वो ना भाई मार काट करके मरीन्स के ऑफिसर्स का लाशें बिछा देता है और वो लाशों के ऊपर खड़ा रहता है। अब उसे कौन पकड़ता है भाई, सेनगोकू और गार्प दोनों मिलके उसके खिलाफ फाइट करते हैं, जहां पर आधा मरीन फोर्ट तबाह हो जाता है और वहां पर सीकी अपने फ्लीट अपने पायरेट क्रू के साथ हमला नहीं किया था, वो सिंगल आया था, अकेला। और एक बात मैं बता दूं, उसको हराने के लिए अगर वो वीक होता ना तो गार्प ही काफी था, लेकिन गार्प और सेनगोकू दोनों फाइट करते हैं और आधा मरीन फोर्ट तबाह हो जाता है। इसके बाद सिकी को जो है जेल में डाल दिया जाता है इम्पेल डाउन के अंदर और फिर से कुछ टाइम बाद उसका माथा फिर से फिर जाता है और वो अपने पैरों को काट करके अपने तलवार को उसके पैरों की जगह पे बांधता है और वो वहां से निकल भागता है। जिसके बाद वो सीधे जाता है व्हाइट बियर्ड के पास। वो व्हाइट बियर्ड को भी ऑफर देता है, लेकिन व्हाइट बियर्ड उसके ऑफर को रिजेक्ट कर देता है। फिर सिकी उसको अपना जो मेन प्लान है वो उसे बताता है, वो कुछ टाइम के लिए गायब होने वाला है और फिर जब वो वापस आएगा तो वो पूरी दुनिया को अपना खौफ बताएगा कि वो कितना ज्यादा खतरनाक है। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि सिकी गया कहाँ। देखो सबसे पहली बात तो सिकी को जो भी लोग वीक समझते हैं तो मैं जानकारी के लिए बता दूं, सिकी बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर है। जिस तरह से ओल्ड एरा में सबसे स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर मैं समझता हूँ रॉक्स डी ज़ेबेक था। ओल्ड एरा से मेरा मतलब 40 साल के अंदर की मैं बात कर रहा हूँ, मैं 800 साल पुराने इतिहास में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि 800 साल पहले क्या हुआ था किसी को कुछ नहीं मालूम। ओल्ड एरा में रॉक्स डी ज़ेबेक सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग था, उसके नीचे रॉजर, गार्प, व्हाइट बियर्ड ये सब सेम लेवल में आते थे। और हाँ, लिल्लिन भी अपने प्राइम में थी, ये भी उन्हीं के आसपास आती थी और जो सीकी था उन्हीं के लेवल का था। ये सब एक सेम लेवल के कैरेक्टर्स थे। और सीकी को जिस तरह से हराने के लिए सेनगोकू और गार्प दोनों साथ में मिल के लड़े थे और वो दोनों लड़ने के बावजूद मरीन फोर्ट आधा तबाह हो गया था, तो ये साफ साफ हमें इशारा करता है कि सीकी अपने प्राइम टाइम पे वो रॉजर गार्प जितना स्ट्रांग था और उसके बाद से वो 20-22 साल से यार गायब ही है, वो रिटर्न नहीं किया है, लेकिन वो रिटर्न करेगा और जब वो रिटर्न करेगा पूरी दुनिया को अपना खौफ बताएगा। अब देखो सीकी के पास डेविल फ्रूट पावर है कि नहीं। देखो सीकी का जो डेविल फ्रूट है ना, फ्लोट फ्लोट फ्रूट, वो खुद ओडा ने ड्रॉ किया था और इसका हमें पावर देखने को मिला था one piece movie strong world में। अब वो मूवी जो है नॉन कैनन थी, बट उसका जो डेविल फ्रूट जो है वो डिजाइन किया था ओडा ने। मतलब ये हो सकता है कि फ्यूचर में जब सीकी हमें एक्शन में दिखे तो सीकी के पास वही डेविल फ्रूट पावर हो और ये डेविल फ्रूट होने के वजह से सीकी आसमान में भी उड़ सकता है। हाँ वो बात अलग है कि सिकी अभी थोड़ा बूढ़ा हो चुका होगा, लेकिन वो बूढ़ा होने के बावजूद भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग है और जब वो फ्यूचर में रिटर्न करेगा ना भाई, पूरा तबाही मचाएगा। अब यहाँ पे थोड़ा प्रेडिक्शन मारने की बारी है कि आखिर वो कहाँ गया होगा। जब वो गायब हुआ है इतने टाइम से किसी को पता नहीं है कि वो कहाँ पर है। देखो वो आसमान में उड़ सकता है अपने डेविल फ्रूट की पावर की मदद से, तो यहाँ पर ज्यादा हाईली चांसेस ये निकल के आते हैं कि वो इतने टाइम से वो अपने पावर को बढ़ाने का ही ट्राई किया होगा, कुछ ऐसी चीजों को या फिर ऐसे लोगों को अपने साथ मिलाने का ट्राई किया होगा जिससे उसका पावर जो है काफी ज्यादा बढ़ सके और जब वो रिटर्न करे तो वो पूरे वर्ल्ड को डोमिनेट कर सके। अब देखो मुझे जहां तक लगता है इतने टाइम से गायब रहने के वजह से वो बहुत सारा क्रू, बहुत सारे स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर्स जो हमें फ्यूचर में दिखेंगे उन्हें वो इकट्ठा कर चुका होगा और इतने सारे लोगों को अपने साथ लाने के बाद वो फ्यूचर में हमला करेगा। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि अभी के टाइम पे अगर सिकी रिटर्न भी करता है तो भी उससे ज्यादा कुछ किसी को फर्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज वो रिटर्न करके क्या ही कर लेगा। न्यू वर्ल्ड में योंको है, पैराडाइज में पायरेट्स हैं, लेकिन उसे कुछ ऐसा पावर चाहिए जिससे वो वर्ल्ड को अपना खौफ दिखा सके। अब देखो अगर तुमको वर्ल्ड को खौफ दिखाना है ना, तो एक तो भाई निका डेविल फ्रूट अवेकनिंग कर लो जिससे थोड़ा वर्ल्ड को टेंशन में आए, जॉय बॉय रिटर्न आया है जो कि लूफी कर चुका है। इसके अलावा रेवोल्यूशनरी आर्मी जैसा कर सकते हो तो करके दिखा दो। लेकिन इन सब से बुरा क्या हो सकता है भाई? देखो मैंने कारिबो वाले वीडियो पे कहा था कि कारिबो एंशिएंट वेपन प्लूटॉन की जानकारी जा करके रेवोल्यूशनरी आर्मी को देगा, जिस बात पे आज भी मैं एग्री करता हूँ। लेकिन बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि वो हो सकता है जाकर के सीकी द गोल्डन लायन को बताए। अब देखो मेरे को जहां तक लगता है सीकी आसमान में उड़ सकता है। अभी तक हमने दो एंशिएंट वेपन देखे हैं। जो प्लूटॉन है उसको मैं समझता हूँ वो जमीन से रिलेटेड वेपन है, मतलब वो आइलैंड्स को उड़ाने की ताकत रखता है, वो एक ऐसा बैटलशिप है। जो प्रिंसेस मरमेड सीराहोसी है वो वाटर रिलेटेड वेपन है, पोसाइडन, और इसकी मदद से क्या क्या कर सकते हैं मुझे शायद बताने की जरूरत नहीं है। फिशमैन आइलैंड जिसने देखा उसको समझ में आ चुका होगा। तो हो सकता है कि जो यूरेनस जो थर्ड एंशिएंट वेपन है वो स्काई रिलेटेड होगा। अब अगर वो एंशिएंट वेपन स्काई रिलेटेड है तो कोई ऐसा बंदा जो आसमान में पूरा मतलब मस्त उड़ सके, अपने शिप को तक यार आसमान में उड़ा के एकदम घूम सके, वो बंदा ही ना स्काई रिलेटेड वेपन को खोज सकता है। अब एंड्रू तो भाग के चल गया चांद पे, बचा कौन जो 22 साल से आसमान में घूम रहा होगा? Obviously Shiki the golden lion. So ये हो सकता है कि सीकी द गोल्डन लायन इतने साल से एंशिएंट वेपन यूरेनस के पीछे ही पड़ा होगा, और हो सकता है जब वो उस एंशिएंट वेपन का लोकेशन जान जाएगा तो वो उसको लेके नीचे आएगा दुनिया को अपना खौफ दिखाने के लिए। वैसे सिकी बहुत जल्द रिटर्न करने वाला है मेरे को जहां तक लगता है, बिकॉज one piece अपने फाइनल सागा में घुस चुका है, और फाइनल सागा मतलब और चार से पांच साल one piece, और इन दो तीन साल के अंदर ही हमें सिकी द गोल्डन लायन दिख जाएगा। खैर चलो देखते हैं कमेंट बॉक्स में तुम सबका क्या मानना है, अपनी राय देना मत भूलना। वीडियो पसंद आए लाइक मारो यार, चैनल पर नए आ गए उस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, और हाँ मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।